दोस्तों नमस्कार, गुड इवनिंग आप सभी को। तो आज का जो टॉपिक है कि JRF paas karne ke fayde क्या हैं, तो आप में से बहुत लोग होंगे जिनको ये बात पता होगा कि JRF के फ़ायदे क्या हैं, लेकिन आपको एग्जैक्ट चीज़ पता नहीं होगा। मैं आपको आज कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ कि JRF paas karne ke fayde क्या हैं और JRF के लिए कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं। ये भी बात बहुत लोगों को पता होगा, लेकिन बहुत लोगों को क्लैरिटी इस चीज़ में नहीं होगा। मैं आपको क्लैरिटी देता हूँ। उससे पहले जो भी लोग इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए और Telegram group में आप लोग जरूर से जरूर कनेक्ट होइए, क्योंकि वहाँ पर मैं करंट अफेयर शेयर करता हूँ। जो भी ज़रूरी अपडेट होता है किसी भी एग्जाम को लेके, खासकर नेट एग्जाम को लेके, मैं वहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। और मोटिवेशन का जो भी चीज़ कंटेंट होता है, मोटिवेशनल बातें, मोटिवेशनल कोट्स, वो भी मैं वहाँ पे शेयर करता हूँ। तो आप जो भी लोग हैं, जो भी वीडियो देख रहे हैं, टेलीग्राम चैनल है मेरा at the rate net J R F mind search करेंगे मिल जाएगा। ठीक है, चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला चीज़ कि JRF होता क्या है, तो JRF का फुल फॉर्म होता है Junior Research Fellowship. जब आप नेट का फॉर्म भरेंगे तो वहाँ पे आपको दो ऑप्शन आएगा कि only apply for NET exam, apply for both NET and JRF। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो भी लोग नेट पास करेंगे तो आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल हैं किसी भी यूनिवर्सिटी, किसी भी कॉलेज में भारत के अंदर। ठीक है, अगर आप Junior Research Fellowship pass करते हैं, इसका मतलब कि आप प्रोफेसर के लिए एलिजिबल नहीं हैं, आप रिसर्च के लिए एलिजिबल हैं। फेलोशिप मिलेगा अगर आप रिसर्च करेंगे। तो यही चीज़ होता है कि रिसर्च करेंगे तो फेलोशिप मिलेगा। इसमें आप बहुत लोगों के मुंह से सुने होंगे कि आप 5 लाख रुपए कमाओगे, छः छः लाख रुपए कमाओगे, तो ये आपको गवर्नमेंट सैलरी नहीं देती है। अगर आप JRF कर किए होते हैं, उसके बाद आप पीएचडी कर रहे होते हैं, कहीं से रिसर्च कर रहे होते हैं, तो सरकार आपको सैलरी नहीं देती है, सरकार आपको फेलोशिप देती है। अंतर समझिए, बहुत लोग कंफ्यूज रहते हैं कि सैलरी मिल रहा है, सरकार हमको सैलरी दे रहा है। नहीं, वो आपका फेलोशिप है। तो फेलोशिप क्या होता है, फेलोशिप और सैलरी में क्या अंतर है? तो देखिए, फेलोशिप क्या होता है, आप जो काम करिएगा, जैसे आप रिसर्च करिएगा तो रिसर्च में बहुत चीज़ का काम होता है। जैसे आप बुक लीजिएगा, पेन लीजिएगा, बहुत जगह जाके रिसर्च करना पड़ेगा आपको, ग्राउंड पे जाके समझना पड़ेगा सिचुएशन को। जैसे आप पॉलिटिकल इकोनॉमी, सोशियो इकोनॉमी पे आप, आप रिसर्च कर रहे हैं, इंटरनेशनल रिलेशन पे रिसर्च कर रहे हैं, तो हो सकता है कि अगर आप यूक्रेन पे रिसर्च करें तो आपको यूक्रेन जाना पड़ेगा, यूक्रेन की स्थिति को समझना पड़ेगा। इसलिए गवर्नमेंट पैसा देती है 40,000 के आसपास कि आप जो है अपना खर्च जो है खुद से खुद संभाल सकें। ठीक है, तो ये होता है फेलोशिप, सैलरी नहीं है। तो पहला चीज़ आपका स्पष्ट हो गया कि Junior Research Fellowship जो है JRF का, JRF का ही फुल फॉर्म होता है। जे JRF अगर आप पास करेंगे तो आपको पीएचडी में जब एडमिशन लेंगे किसी भी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में तो आपको फेलोशिप मिलेगा। स्पष्ट समझ लीजिए, प्राइवेट यूनिवर्सिटी में एडमिशन से नहीं मिलेगा, आपको गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना पड़ेगा। एक डाउट और आता है कि नेट और JRF में कितना अंतर है। तो देखिए, अगर आपका नेट का कट ऑफ 90 क्वेश्चन होता है तो JRF का क्वेश्चन जो कट ऑफ होगा आपका 95 क्वेश्चन होगा। मात्र 10 मार्क्स का डिफरेंस होता है। अगर आप 1-2% को एरर को कंसीडर ना करें तो मात्र 10 क्वेश्चन का एरर होता है। ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा तीर है JRF कि आपसे नहीं हो पाएगा। जिनका नेट बार बार हो रहा है, अगर JRF आपका नहीं हो रहा है, it means कि आप जो क्वेश्चन जाना हुआ गलती कर रहे हैं उस चीज़ को गलती मत करिए, तो आपको आपका JRF में कोई इशूज नहीं आएगा। समझ गया, कंसेप्ट आपका क्लियर है। एक पॉइंट और मैं बताना चाहता हूँ कि JRF के लिए एज लिमिट क्या होता है। देखिए, आप जब एग्जाम देने जाते हैं तो आपके बगल में अंकल भी होंगे, हो सकता है बगल में आंटी भी हो, और हो सकता है बगल में आपका फ्रेंड टाइप का लगता हो। तो दिक्कत यह है कि नेट एग्जाम में लोग 21 साल से लेकर 60 साल तक का एग्जाम देते हैं।
तो JRF के लिए इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है कि JRF में आपका एज लिमिट होता है, नंबर ऑफ अटेम्प्ट काउंट नहीं होता है, लेकिन एज लिमिट होता है। एज लिमिट क्या है तो थर्टी वन ईयर, देख लीजिए थर्टी वन ईयर का इसमें एज लिमिट होता है, थर्टी वन ईयर का। इसमें जो जैसे कि ओबीसी है, सी एस टी है, उसको थोड़ा कंसेशन मिलता है दो साल का, तो वो जानना जरूरी नहीं है। बस आप ये समझिए कि थर्टी वन ईयर का मैक्सिमम एज लिमिट होता है JRF के लिए। थर्टी वन के बाद आप JRF के लिए फॉर्म नहीं भर सकते हैं। तो जिनका भी एज हो रहा है, जो कि ट्वेंटी फाइव प्लस है तो दिक्कत नहीं है, लेकिन जो ट्वेंटी नाइन थर्टी के आसपास है तो आप लोग अलर्ट होकर फुल फुली फोकस के साथ आप JRF निकाल लीजिए, तो आपको चार पाँच साल तक का कोई टेंशन नहीं होगा घर में, फाइनेंशियल इशूज कोई टेंशन नहीं होगा। उसके बाद आराम से पढ़िए और नौकरी का भी तैयारी कर सकते हैं साथ साथ, कोई भी स्पष्ट है। सेकंड टॉप पॉइंट आपको मैं ये बता रहा हूँ कि इंटरव्यू में फ़ायदा, कहाँ पे इंटरव्यू में फ़ायदा? देखिए अभी दिल्ली यूनिवर्सिटी का आपको पता है कि असिस्टेंट प्रोफेसर का फॉर्म आते रहता है, उसमें क्या होता है कि आपका जो एकेडमिक स्कोर है उसके बेसिस पे आपको इंटरव्यू में कॉल आएगा, ठीक है, तो वो तो आपको पता ही है। लेकिन मान के चलिए कि आप इंटरव्यू पैनल में गए हैं, वहाँ पे एक लड़का है जो नेट पास करके आया है, दूसरा है जो नेट प्लस JRF दोनों पास किया हुआ है। तो आप अपने दिल पर हाथ रख के बताइए मुझको कि किसको जो इंटरव्यूअर है वो मतलब कि अच्छे नज़र से देखेगा, जो नेट पास किया है, जो नेट प्लस JRF दोनों पास किया है। तो ये जेन्युइन चीज़ है कि जो दोनों पास करके गया है उसके प्रति थोड़ा सा सॉफ्ट व्यू रहेगा इंटरव्यूअर का। इसलिए अगर आप JRF paas करते हैं तो इंटरव्यू में जो इंटरव्यू पैनल होगा वो आपको थोड़ा सा अलग दृष्टिकोण से देखेगा, ये थोड़ा सा मोर टैलेंटेड लड़का है, इस, इस सेंस में आपको देखेगा, ठीक है। वो आधार नहीं होगा आपके सिलेक्शन का, सिलेक्शन का आधार तो आपका इंटरव्यू में आप जो आंसर करेंगे उस पर होगा, लेकिन एक पर्सपेक्टिव जो एक परसेप्शन जो बनेगा आपका वो अच्छा बनेगा। तो ये क्लियर हो गया, दोनों पॉइंट क्लियर हो गया। तीसरा पॉइंट है कि एक्स्ट्रा टू पॉइंट, आपको पता है कि जहाँ पे एग्जाम जहाँ पे एग्जाम नहीं होता है, जैसे कि अगर आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है वहाँ पे एग्जाम नहीं होता है, लेकिन बहुत जगह एग्जाम होता है। जैसे एमपी में आपको अभी असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है तो उसका वैकेंसी आ गया है, पच्चीस तारीख से फॉर्म भराएगा, मैं वीडियो बना दूंगा उस पर, आप लोगों को कोई टेंशन नहीं लेना है। अभी हरियाणा में वैकेंसी आ रहा है, फिर यूपी में वैकेंसी आ रहा है, बिहार में वैकेंसी आ रहा है, तो मैं सब पे वीडियो बनाऊंगा। उड़ीसा वाले टेंशन में रहते हैं कि सर हम वीडियो नहीं बनाते हैं, उड़ीसा का वैकेंसी आएगा मैं वो भी बता दूंगा। नॉर्थ ईस्ट वाले का भी मैसेज आता है सर आप वीडियो नहीं बनाते हैं, नॉर्थ ईस्ट में भी बहुत जल्द वैकेंसी आने वाला है, वहाँ पे नेट स्लैब वहाँ का जो सेट का एग्जाम है वो भी बहुत नज़दीक है, आप लोग अच्छे से दीजिए। वहाँ का जो वैकेंसी आएगा मैं वो अपडेट करता रहूँगा आप लोगों को, ठीक है। तो अब देखिए जहाँ पे एग्जाम होता है उसका तो कोई बात ही नहीं है, जहाँ एग्जाम नहीं होता है, एग्जाम्पल दिल्ली यूनिवर्सिटी, दिल्ली यूनिवर्सिटी में क्या होता है आपका जो एकेडमिक स्कोर है उसके बेसिस पे आपको इंटरव्यू में बुलाएगा। अगर आपका नेट पास किया हुआ है तो आपको मिलेगा आठ पॉइंट, ठीक है। अगर आपका नेट प्लस JRF दोनों रहेगा तो आपको मिलेगा दस पॉइंट। तो यहाँ पे आपको दो पॉइंट का बेनिफिट मिलेगा। बहुत लोग होंगे जिनका पीजी में साठ परसेंट से कम होता है, यूजी में साठ परसेंट से ज़्यादा है, लेकिन आपका नेट प्लस JRF दोनों है तो आपको दस पॉइंट मिलेगा। जो पीजी में आपका दो पॉइंट कम मिल रहा था साठ परसेंट से कम होने के कारण, ये आपका यहाँ पे मेकअप हो जाएगा, तो आपको भी इंटरव्यू को लाने का पूरा पूरा संभावना होगा। समझ गए आप लोग? तो JRF को लेकर और भी अगर आपको कोई डाउट है, कोई भी क्लैरिटी चाहते हैं तो आप कमेंट में ज़रूर बताइए, ठीक है। Thank you.